हेलो स्टुडेंट्स, हमारे प्रोग्राम के अंतिम एपिसोट अंक 13 में आपका स्वागत हैं। इस पूरे सीरीज में हमारा प्रयास आपको आगामी 2 जून को आयोजित होने वाली प्रारंबिक एक्जाम में भारती अर्थव्यवस्था संबंधी प्रशनों की चिंताओं से मुक्त करना है। इसी उद्देश से हमने भारती अर्थव्यवस्था के मूल अवधार्णा के साथ करन्ट संबंधित मुद्दों को विस्तार से समझाने का प्रयास भी किया। हमारे एक विवर ने कमेंट किया था कि सर क्या आप लोग हमारे कमेंट को पढ़ते होंगे। उन्हें तथा अपने सभी प्यारे विवर से द्रिश्टी टीम की ओर से मैं कहना चाता हूँ कि आप लोगों का हर कमेंट हमारे लिए मुल्यवान है तथा हर फीडबैक होगी होता है तो चलिए हम आज का अपना तेरवांग शुरू करते हैं जो क्रिशी को समर्पित है क्रिशी सुरू करने से पहले एक छोटा सा इंपॉर्टन टॉपिक है आप इसको समझ लीजिए जो एक्जाम में इंपॉर्टन है और अभी चर्चा का विशा भी रहा है और होता है जहां आप नए निवेशक आप इसमें जोड़िये और जैसे ही नए निवेशक आप जोड़ेंगे तो आपको लाब मिलता जाएगा पॉंजी स्कीम से आसे ऐसे फरजी निवेश operation से है जिसमें operator पुराने निवेशकों को return नए निवेशकों से प्राप्त धनरासी से देता है या ऐसी स्कीम होती है जिसमें वास्तों में कोई कारोबार या किसी व्यवशाई गतिविधी में पैसा नहीं लगाया जाता है बलकि कुछ व्यक्तियों से पैसा इकठा कर एक व्यक्ति को रिटर्न के रूप में दे दिया जाता है इस तरह एक चेन बन जाती है जिसमे ज्यादातर लोगों का पैसा डूब जाता है और इसका नाम जो है वो इटली का विवशाई चार्ल्स पॉंजी ऐसे ही स्कीम चलाकर लोगों का पैसा हजम कर जाता था और इसी के नाम पर पॉंजी स्कीम का नाम करण हुआ यानि यहाँ पर क्या है कि एक वेक्ति है एक वेक्ति अगर मान लीजे इसमें उनसे कहा जाता है कि भाई तुम तीन वेक्ति और बना दो ठीक है तीन वेक्ति और जोड़ दो कुछ पैसे के साथ में जैसे यह तीन वेक्ति जुड़ेंगे उस वेक्ति को पैसा मिलेगा ठीक है अब इन तीनों वेक्ति से यही कहा जाता है, आप सोची ये तीन वेक्ति फिर तीन बनाएंगे, फिर ये तीन तीन बनाएंगे, फिर ये तीन तीन बनाएंगे, इस तरह के स्कीम आप लोगों ने बहुत सुना होगा, this is called the ponji scheme, ठीक है, multi-level marketing और एक तरह का ये फरजी स्कीव चीजों में ये पैसा नहीं लगाया जाता है, बलकि यहाँ पर आप नए निवेशक बनाएंगे, और नए निवेशक के बनते ही तब आपको पैसा मिलना शुरू होगा, ठीक है, अगर आप लोगों ने समझ लिया, चलिया, इसे संबंदित एक प्रश्न को solve कर लें, पॉंजी स्कीम से अभी प्राय है, यह ऐसी स्कीम है जिसमें निशित दर से ब्याज मिलता है, बी, इस स्कीम में धन का उतपादक कार्यों में प्रयोक करके ब्याज का भुकतान किया जाता है, सी, ऐसी स्कीम जिसमें नए निवेशकों को पुराने निवेशकों से धन मिलता है तथा दोगुना ब्याज भी प्राप्त होता है डी वह फरजी स्कीम जिसमें पुराने निवेशक को नए निवेशकों से प्राप्त धन का लाब मिलता है क्या बात है देखिए एक डम चलिए बहुत अच्छा very good answer is d ठीक है कि यहां पुराने निवेशक को नए निवेशकों से प्राप्त धन का लाब मिलता है आईए हमारे आज का जो अंतिम एपिसोड है क्रिशी इसके बारे में हम चर्चा करते हैं अगर हम क्रिशी की बात करते हैं तो भारत के सकल घरेल उत्पाद में यानि कुल जीडीपी में क्रिशी और संबद्ध छेत्र एगरिकल्चर एंड इस रिलेटेट एक्टिविटीज जिसमें पसुपालन, मत्सेपालन, एनिमल रियरिंग, फॉरस्ट्री, फिशिंग इसको सामिल करते हैं का योगदान उनिस सो पचास इक्यावन में अगर हम बात करते हैं 1950-51 में तो यह लगबक 55 प्रतिसत था 55 परसेंट जो 2016-17 में अब त करके कितना हो गया 17.9 प्रतिसत लगबक आप 18 प्रतिसत मानकर चलिए 17.9 अगर हम केवल एगरिकल्चर की बात करते हैं तो यह तो 13 प्रतिसत तक हो गया है लेकिन अगर हम क्रिशी और संबद्ध छेत्र दोनों को मिला कर देखें तो 17.9 प्रतिसत हो गया कहने का मतलब यह देखेंल आप 28.9 की तुलना में वर्तिमान में कुल GDP में या GVA में क्रिशी छेत्र की योगदान में क्या हुई है ? अगर आज बात करें 2016-17 में तो उसकी तुलना में जो क्रिशी एवं संबध दक्रिया हैं या क्रिशी छेत्र में ही बात करें उसका कुल GDP की योगदान में क्या हुआ है? कमी आया है. ठीक है? अब कृषियम संबद चेतर का कुल GVA में योगदान को ज़रा हम लोग एक बार देखें. एक तरफ वर्ष लिखा हुआ है, दुसरी तरफ GVA में कृषियम अंस प्रतिसत के रूप में लिखा हुआ है. आपके 17, 17, 17 में 17.9 और 17, 18, 17, 18 में 17.1. आपको ये याद नहीं करना है. क्या या देखना है? एनलिसिस क्या कृषियम और उसके संबद चेतर का कुल GVA में लगातार पिछले 5 वर्षों में कमी आई है या बड़ोतरी हुई है? तो हम क्या देख रहे है? न तो कमी आई है, न तो ब बड़ोतरी हुई है, बलकि कम बेसी दोनों ही हुआ है. तो अगर ये कोई कथन आता है कि लगातार कम हुआ है, पिछले 5 वर्षों में लगातार बड़ा है, वो दोनों ही कथन आपका क्या होगा? असत्य होगा. ठीक है? जरा ध्यान से देखिए, कहीं एक तरफ फिर बड़ रहे हैं. रोजगार में कृशी का हिस्सा, जर इसके बारे में बात करते हैं, यानि इन एमप्लोइमेंट, what is the role of agriculture, or what is the contribution of agriculture? जब हम रोजगार के संदर में कृषी की बात करते हैं तो भारत में कृषी छेत्र को निजी छेत्र का यानि एक तरह का असंगठी छेत्र अनगेनाइस सेक्टर भी बात करते हैं इसका अगर हम बात करते हैं, तो वर्स 2016-17 में कुल रोजगार में कृशी और संबद्ध छेत्र का agriculture and its related activities का 43% रहा है, ठीक है, यानि देखिए most of the employment जो है वो agriculture में ही दिखा है, और agriculture में अगर हम देखे तो ये एक असंगठित छेत्र, असंगठित रोजगार को इसने बढ़ावा दि या unorganized और जिसके बारे में हम बात भी कर चुके हैं पहले, कि unorganized होता क्या है, unorganized sector या unorganized labor होता क्या है, वर्स 1951-1951 में कृशी और संबद्ध छेत्रों में देश की कारेसील जनसंख्या working population की अगर हम बात करेंगे, तो हम देख रहे हैं कि उस समय 69.5% लोग, लगबक 70% क्रिशी छेत्र में आस्रित थे अपने जीविका के लिए, यानि अपने जीविको पारज और अपने livelihood के लिए agriculture, they were dependent on agriculture at that time on 1950-51, but now you are seeing that, अभी भी ऐसा नहीं कि कम हुआ है बहुत, 43% अभी भी क्रिशी संबद्ध छेत्र में रोजगार दे रहा है, और directly और indirectly अगर बात करे प्रत्यक्ष और आप प्रत्यक्ष रूप से तो अभी भी 60% प्रतिसर जन्जन के हमारी 60% population agriculture पर ही dependent है, रोजगार में क्रिशी का हिस्सा अगर हम इसमें फिर बात करते हैं agriculture में, तो हम देखते हैं कि दो प्रकार की मुखिता बेरोजगारी या unemployment agriculture में पाया जाता है, एक मौ जाता है, अब खरीफ और अभी दोनों 6 मेने का tenure होता है, दोनों में से कोई एक फसल उगाया जाता है, बाकी के 6 मेने वो मनरेगा में काम कर सकता है, लेकिन मनरेगा में काम नहीं करता है, तो एक तरह से देखा जाए, जो वो 6 मेने आराम करता है, या 6 मेने बेरोजगार रह शिपीवी बेरेजगारी जहां अत्रित व्यक्ति की सीमानत उत्पादक्ता वेर्दा marginal productivity of additional labor is zero ठीक है इसका क्या मतलब हुआ मान लीजे खेत में दो लोग काम करने के लिए चाहिए लेकिन वहां पांच लोग काम कर रहे हैं तो क्या इससे उत्पादन बढ़ेगा उत्पादन नहीं बढ़ेगा क्योंकि अधिक्तम दो लोगों की आउशक्ता है और पांच लोग 5% अगर included वहां काम कर रहे हैं तो इससे उत्पादन नहीं बढ़ेगा ठीक है बलकि अगर वो तीन लोगों को जो थ्री extra labor है उसको अगर हटा भी दिया जाए तो इसका उत्पादन पर कोई vicious प्रभाव नहीं देखने को मिलेगा तो इसलिए कहा जाता है कि अत्रिक्त व्यक्ति की सीमानत उत्पादक्ता सुनने हैं और अगर उन अत्रिक्त व्यक्ति को कारे से हटा भी दिया जाए तो उत्पादन या उत्पादक्ता पर उसका कोई भी production productivity पर बहुत ज़्यादा इंपक्त उसका नहीं पड़ता है इसी को कहा जाता है डिसगाई unemployment और इस पर यूपेसी एक बार सवाल पूझ भी चुका है अगर समझ गए तो एक प्रशन का हल करते हैं निमलिखित कतनों पर विचार कीजिए कतन एक भारत के सकल घरेली उत्पाद में क्रिशी छेत्र का य ज्यादा होती है ओ परिफ्ट में से कौन सा कथन सत्य है एक केवल एक बी केवल दो सी एक और दो दो डी न तो एक नहीं दो क्या बात है पकड़ लिया हां पहला कथन भी गलत क्योंकि दोनों का ही योगदान कम हुआ है और छिपी विरोजगारी में सिमान तुत्पादक्ता क्या हो जाता ज्यादा नहीं बलकि क्या सुनने हो जाता है तो आंसर सत्य पूछा है दोनों कथन गलत है तो क्या होगा डी न तो एक नहीं दो ध्यान रखिएगा सत्य पूछा है मैंने अब हम export and import का contribution of export and import of agriculture share of agriculture import and export की बात करते हैं आयात निर्यात में क्रिशी का हिस्सा आयात निर्यात में देखते हैं तो क्रिशी उत्पादों के 10 प्रमुक निर्यातक देशों में अगर exporting countries की बात करें तो भारत का 10th rank है भारत का ठीक है यानि अगर पहला स्थान European Union का है दुसरा USA, Brazil, 3rd, 4th चीन का है, 5 वा Canada का है, 6 इंडोनेशिया का है तो दस्वे position में कौन ह भारत है ठीक है वहीं क्रिशी वस्तुओं का जो भारत इंपोर्ट करता है, आयात करता है उसके terms में देखा जाए तो भारत का स्थान 7th है याद रखेगा एक्सपोर्ट में याद कीजिए 10th, एक्सपोर्ट में 10th, एक्सपोर्ट में 10th और इंपोर्ट में 7th है ठीक है और इंपोर्ट की बात करते हैं तो पहले कौन 6 हैं तो पहला है European Union, दुसरा USA, तिसरा चीन, जापान, कैनाडा, दच्छिड कोरिया और भारत ठीक है सात्वे स्थ पादो के वैश्विक वैपार, इंटरनेशनल ट्रेड की बात करते हैं तो भारत का जो निर्यात का हिस्सा माना गया वो 2.1%, क्रिशी के संबंद में वस्तु और सेवा के संदर में तो 2% हमें पता ही है लेकिन क्रिशी के संदर में बात करें तो हम देखते हैं उसमें 2.1% य केवल याद रखिए कि agriculture and its related product की बात कर रहा हूं तो इसमें यहां क्या देख रहा है आयात हमारा 1.8% है contribute करता है जबकि निर्यात हमारा 2.1 यहां देखने को मिल रहा है कि हम निर्यात जादा करते हैं और आयात कम करते हैं हमारा निर्यात लगबक 34 billion dollar का है जबकि आयात हमार 29 billion dollar का है अब हमारा जो निर्यात करने वाले कृशी वस्तुएं जो agriculture product है उसमें सबसे important का है सामुद्री कृतपाद marine product ठेक है important यह नहीं कितना contribution है मसाला spices देखते हैं फल और सबजी और दाल fruits, vegetables and pulses कच्चा कपास देखते हैं raw cotton तो इसके साब से देखा जाए सबसे जादा सम कच्चा कपास यानि raw cotton को हम देखते हैं जबकि आयात में हम देखते हैं कि सबसे ज़्यादा हम खादे तेल को सबसे ज़्यादा food oils हैं हम लोग उसको देखते हैं सबसे ज़्यादा हम आयात कर रहे हैं oil seeds को फिर उसके बाद में दाल को pulses को और काजू को ठीक है ना तो यह हम देखते हैं जो हमारे importing items हैं खादे तेल, डाल, ठीक है खादे तेल दियार रखेगा, खादे तेल मतलब food oil को और डाल और फिर काजू, फिर अगर हम बात करते हैं देश की कुल बुवाई, छेत्रफल का मात्र हमारा केवल 45% ही भाग सिंचित है इरिगेटेड लैंड है, मने जो लैंड हमारा है उसमें कितना इरिगेटेड अगरिकल्चर लैंड कितना सिंचित है, इरिगेटेड है तो लगबख 45% और जबकि 54% भाग आज भी हमारा एगरिकल्चर के लिए मौनसून्स पर डिपेंड करता है, अगर हम वैश्विक उरुवरक उभोग में बात करें, मने फटिलाइजर के उपयोग की बात करें तो फटिलाइजर के उपभोग में उर्वरकों के उभोग में भारत का चीन के बाद दुसरे पायदान पर यानि यहाँ पर आप देखिए कि हरित करांती जब हमारा आया 1966 में जब हमने हरित करांती की सुरुवात की तब से लेकर अब तक अगर आप देखिए जब हम उरवरकों का जादा प्रयोग कर रहे हैं जादा से जादा किसान उरवरकों का खेतों में उपयोग कर रहे हैं और आ और चीन के बाद भारत का दूसरा स्थान है इतना जादा हम उरवरकों का मैं बताया भी था कि उरवरक में NPK का उपयोग करते हैं जिसमें 4-2-1 आइडल माना जाता है कि इसको उपयोग होना चाहिए लेकिन हमारे कंट्री में 8-3-1 का उपयोग हो रहा है ठीक है अब सबसे ब प्रडक्शन में तो भारत तिसरे पाइदान पर रखता है थर्ड नंबर में पहला चीन रखता है दुसरा अमेरिका है और तिसरा नंबर भारत का आता है और वैश्विक उरवरक उत्पादन में अगर भारत का योगदान देखते हैं तो उरवरक में ठीक है जबकि उरवरक जबकि उत्पादन में हमारा योगदा 9.5% फिर से बोल रहा हूं वो भोग में देखना हमारा 14.84% है जबकि उत्पादन में हमारा 9.5% है एक प्रशन देखते हैं निमलिकित कत्रों पर विचार कीजिए भारत विश्व में क्रिशी उत्पादों के निर्यात में दस्वा स्थान रखता है जिसमें ज्यादातर सामुद्रिक उत्पाद तथा मसाले सामिल है कथन दो वैश्विक उरुवरक उभोग में भारत का स्थान तिसरा जबकि उत्पादन के मामले में पहला स्थान है उपरित्व में से कौन सा कथन सत्य है A केवल 1, B केवल 2, C 1 और 2, D न तो 1 न ही 2 क्या बात है, पहला कथन सही है, यह तो एकदम बिल्कुल समझ में आ गया निर्यात में दसवा और आयात में साथवा, दुसरा कथन गलत क्योंकि भोग में हमारा दुसरा स्थान है और उत्पादन में हमारा तिसरा स्थान है तो कहीं न कहीं दुसरा कथन गलत और पहला सही है, आंसर कथन सत्य पूछा है तो A केवल 1, हम नियुंतम समर्थन मुल्ले की बात करते हैं, अगरिकल्चर में अब नियुंतम समर्थन मुल्ले वह मुल्ले होता है जिस पर सरकार FCI Food Corporation of India भारती रास्टी खादे निगम के द्वारा जो जिसकी स्थापना 1965 में की गई थी उसके द्वारा सरकार किसानों से अनाज खरीदती एक निश्चित मुल्ले पर यानि वह मुल्ले होता है जो किसानों को बाजार की गिरती कीमतों से the continuously fall in the price of food product in the market उससे किसानों को protect करता है किसानों को उससे रक्षा करने का या उससे सुरक्षा देने का काम जो करता है वो नियुंतम समर्थन मुल्ले करता है नियुंतम समर्थन मुल्ले की अगर हम बात कर रहे हैं तो आप ध्यान रखिए कि इससे संबंदी जो important committee है वो लक्षमी कांत जहास समीती जिसका गठन 1965 में हुआ ठीक है और उसी के सिफारिस पर क्रिशी मुल्ले आयोग agriculture price commission जो है CAP इसका गठन हुआ था 1965 में agriculture price commission और 1965 में उसका गठन हुआ ठीक है वो establish हुआ और 1985 में इसका नाम बदल कर CAP का नाम बदल कर CAC कर दिया गया यानि commission on agriculture cost and CACP commission on agriculture cost and price यानि क्रिशी लागत और मुल्ले आयोग किया गया यही क्रिशी लागत और मुल्ले आयोग या CACP जो है यह MSP की गढ़ना करता है calculation और उसको recommend करता है लेकिन अंतिम रूप से जो अनुमोधन करने का काम वो CACP का नहीं होता है बलकि व और सबसे बड़ी बात है कि 2006 में MS स्वामी नाथन समीती ने सिफारिज दिया कि MSP जो है वो किसानों को उचित मुल्ले नहीं दे रहा है fair price नहीं दे रहा है इसको बढ़ाना चाहिए इसको जो इसका लागत है उसको डेड़ गुना कम से कम 50% इसको बढ़ाना चाहिए ठीक ह वृद्धी कर दी है और 2018-19 के बजट में MSP को डेड़ गुना बढ़ाया गया अब डेड़ गुना किसका बढ़ाया गया तो हम अगर MSP की गढ़ना की बात करते हैं जैसा कि मैंने बताया है CACP इसकी गढ़ना करता है तो CACP इसमें बहुत सारे कारक लेता है जैसे मांग औ और आपूरती डिमांड और सप्लाई होता है अंतरास्टी बाजार मुले इंटरनेशनल प्राइस क्या है फिर उसके बाद में दूसरा थर्ड फैक्टर जो है वो लेता है कि उत्पादक भोकता वर्ग यानि कंजूमर पर उसका क्या एफेक्ट पढ़ रहा है फिर किसानों क लागत मुले किसान का जो कॉस्ट प्राइस है वो क्या आ रहा है ठीक है और इंटर क्रॉप पैरिटी उसको देख करके क्या कर रहा है CACP MSP की गढ़ना करता है यह वो कारक है जिसको फैक्टर्स हैं जो MSP की गढ़ना में उसके काम आते हैं अब MSP की गढ़ना में जो मुख बाते ली जाती है जो मुख्य फार्मूला लिया जाता है वो लिया जाता है A2, A2 प्लस FL को और C2 को लिया जाता है ठीक है यह तीन आपको धिहान रखना था अब A2 का मतलब हो गया किसान जो कैश के रूप में मान लीजे B जो रूबर है किसको खरीदने के लिए अगर किसा FL का मतलब होता है फैमिली लेबर यानि उसमें क्योंकि किसान अखेले तो काम नहीं करता है उसका परिवार भी उसके साथ काम करता है तो वो जो फैमिली लेबर है पारिवारिक श्रम उसके लागत को भी जोड़ दिया जाता है तो A2 प्लस FL हो जाता है ठीक है अब A2 और A2 जो कॉस्ट को लेकर यानि वो लागत जो दिखाई दे जैसे हुआ किसान B जो रुवरक सिचाई के साधन इरिगेशन टेक्निक्स खरीद रहा है तो विजिबल होगा ठीक है लागत लेकिन मान लीजे भूमी प्रबंधन पर लैंड रिफॉर्म्स पर किसान खर्च कर रहा है भूमी के मैनेजमेंट पर या समझ लीजे किसान का परिवार जो है वो काम कर रहा है उसका लागत है ठीक है परिवारी स्रम लागत तो वो इन्विजिबल में आएगा अब विजिबल और इन्विजिबल दोनों को मिला कर क्या होगा C2 ठीक है तो इसमें ज़्यादा है याद रखिएगा A2 प्लस FL में 50% बड़ा है तो वो लगबख C2 के बराबर आ गया है जबकि सही मायने में किसानों को चाहिए था कि वो C2 से ज़्यादा होना चाहिए था 50% ठीक है तो ये थोड़ा सा विवाद रहा है और ये मेंस का टॉपिक है आप लोग थोड़ा सा करे 50% की वृद्धी की गई है और सबसे बड़ी बात है कि वरतमान में MSP की गोष्णा 24 फसलों में की जाती है और एक फसल जो गन्ना है सुगर केन है उस पर सरकार क्या देती है सुगर केन की अगर हम बात करते हैं तो उस पर सरकार FRP देती है Fair and Remunerity Price जिसको हम बोलते हैं उच क्यों दिया जाता है ये भी मेंस का टॉपिक है आपका अब वरतमान में MSP की गोष्णा 24 फसलों में की जाती है थोड़ा सा पढ़ लीजे याद रखेगा अनाज साथ परकार के अनाज लिए जाते मन इसको खादे और गैर खादे फसल दोनों को इसमें सामिल किया जाता जान, गेहू, जौ, जौ, जौर, बाजरा, मक्का और रावी और डाल पांच किस्म का है जिसमें चना, अरहर, तूर, मूंग, उड़द या मसूर और तिलहन जो है वो आठ परकार के जैसे मूंगफली, सरसो, सोयाबीन, सूरजमुखी बीच, तोरिया, जूट, तिल, नाइ 24 के अलावा जो गन्ना है, गन्ना पर MSP नहीं बलकि FRP जो MSP से जादा होता है, अब MSP में एक और है प्रणाली जिसको हमको समझना पड़ेगा, निती आयोग ने इसको अभी हाल में सिफारिस किया, और मद्ध प्रदेश में ये भावांतर योजना के नाम से चल रहा है, ठ किसान है, किसान को बोला गया कि तुम भई अपना फसल जाकर के बाजार में बेचो, अब उसका फसल का कीमत सरकार ने लगा दिया 100 रुपया है, सरकार ने रिधारित कर लिया, CACP ने के 100 रुपया है, अब किसान बाजार में जाकर इसको 100 रुपया में बेच रहा है, 100 रु लेकिन बाजार में उसको कितना मिल रहा है 90 रुपए तो बचा कितना यानि 10 रुपए जो है सरकार बोलती ही यह आपके खाते में डाल दिया जाएगा अगर आपको नुकसान होता है तो ठीक है यह परचिर्ची आपको जा करके आपको FCI में जमा करना होता है तब जा करके तो चुनिंदा फसलो और उनके वास्तविक बाजार मुल्य तथा सरकार द्वारा जारी MSP मुल्यों के बीच वही है 100 रुपए और 90 रुपए के बीच के अंतर का मौवजा दिया जाएगा और सबसीडी जो है मनें जो 10 रुपए है जो आपको लॉस हुआ उसको सबसीडी मान लेजे क्योंकि गवर्मेंट तो आपके अकाउंट में देगी तो वो सबसीडी राशी जो है आधार कार्ट से लिंक बैंक खाते में जमा कर दिया जाएगा डिबिटी डारेट बेनिफिट ट्रांसफर से डिबिटी एक माध्यम है जहां पर बैंक अकाउंट के माध्यम से जो जैम ट्रिनेटी पर काम करता है जंधन आधार मोबाइल और आपके अकाउंट में सीधे उसका पैसा डाल दिया जाएगा चलिए MSP से सम्मादित एक प्रश्न को हल करें नियुन्तम समर्थन मुल्य के संदर में निमलिखित कत्रों पर विचार कीजे कत्थन एक या किसानों को बाजार में फसलों की बढ़ती कीमतों से सुरक्षा देता है कत्थन दो इसकी गड़ना का कार एक किशी लागत और मुल आयोग करता है कत्थन तीन इसमें उन फसलों को सामिल नहीं किया जाता है जो प्रधान मंत्री फसल बीमा योजना के दाएरे में आते हैं उपर युक्त में से कौन सा कत्थन असत्ते हैं A केवल दो B एक और तीन C दो और तीन D केवल तीन तो हम देखते हैं बाजार की तीक कीमतों से कि बाजार में उनको कीमत ठीक नहीं मिल रहा है तब MSP उनको लाब पहुचाता है ठीक है और फिर इसकी गढ़ना का कार यह तो बिल्कुल सही है और तीसरा यह कत्थन भी क्या है गलत है ठीक है तो कौन सा आपका सही है केवल दो लेकिन पूछा क्या है असत् तीन यानि बीज दा करेक्ट आंसर कि पहला और तिसरा गलत है और जबकि दुसरा करेक्ट है तो हमने असत्य पूछा है तो बीज दा करेक्ट आंसर अभी हाली में 2018 में सरकार ने क्रिशी कल्यान अभियान को सुरू किया क्या होता है क्रिशी कल्यान अभियान इसको जरा को ध्यान में रखकर शुरू किया गया है जो इसका मूझ उद्धश्य है और इसका उद्धश्य क्या है किसानों को उन्नत तकनीक और आये में बढ़ाती करने के तरीकों के बारे में सहायता और जानकारी प्रदान करना है जो important बात है इसको याद रखेगा किसानों को उन्नत तक्निक modern technology, high technology advanced technology और आए में बड़ोतरी करने के तरीके किस तरह से आप अपने income को raise कर सकते हैं उसके लिए सहायता और जानकारी awareness देना इस अभियान के अंतरगत ग्रामिड विकास मंत्राले निती आयोक के दिशा निर्देश अनुसार ठीक है उसके अनुसार जिले के हजार से अधिक आबादी वाले 25 गाउं का चैन करेगा जो इस अभियान को चलाया गया एक है agriculture export policy 2018 कृषी निर्यात निती इसको थोड़ा ध्यान रखिए कृषी निर्यात निती का सबसे important point क्या है वो पहले देखिए कृषी निर्यात निती 2018 का उदेश दोज़र 22 तक 2022 तक याद रखिए निर्यात को 60 हरफ अमेरिकी डॉलर तक ले जाना है या उससे ज्यादा करना है जो वर्तमान में कितना है अभी आपने पढ़ा था 34 अरफ डॉलर और इसको बढ़ा कर कितना करना है 34 बिलियन डॉलर से बढ़ा कर 60 बिलियन डॉलर 60 अरफ डॉलर तक ले जाना है और या कृषी निर्यात के सबी पहलूओं पर ध्यान के इंद्रित करेगी जिसमें इंफ्रस्ट्रक्चर आधार्बुस संडचना का आधुनिकी करण मॉडरनाईजेशन ऑफ इंफ्रस्ट्रक्चर उत्पाद का मानकी करण स्टैंडराईजेशन ऑफ प्रोड़क्ट नियमों को सूव विवस्थित करना तथा अनुसंधान और विकास रिसर्च और डबलप्मेंट गतिविधी पर भी ध्यान के इंद्रित करना सामिल है कृषी निर्यात के निती के दौरा चाई, कॉफी और चावल जैसे कृषी उत्पादों के निर्यात को बढ़ावा देने के अलावा वैश्विक निर्यात प्रतिबंधों को भी खत्म करना है ताकि निर्यात को और जादा बढ़ाया जा सके इस निती के तहट निर्यात किये जाने वाले कृषी उत्पादों में विविधता डिवर्सिफिकेशन इस वेरिए इंपॉर्टन ठीक है लाने के अत्रिक्त उनके लिए नए बाजार माने सर्चिंग ऑफ़ नियू मार्केट अब अब बाजार अक्स पोर एक्सपोर्टिंग अग्रिकल्चर पॉलिसी 2018 तो agriculture export policy 2018 में mostly जो बात की गया है की गई है एक तो निर्यात को बढ़ाना 2022 तक 60 अरब डॉलर तक दुसरा diversification के अलावा new market search करना चाय कॉफी मसाला इनके निर्यात को बढ़ावा देने के अलावा साथ साथ निर्यात प्रतिबन जो export restriction है उसको भी दूर करना अब सबसे important बात है क्रिशी सब्दावली कुछ हम agriculture अग्रिकल्चर टर्मिलोजी पर बात करते हैं क्रिशी सब्दावली जो exam के लिए आपके लिए बहुत important है तो हम एक एक करके क्रिशी सब्दावली को पढ़ते हैं पहला आता है vertical farming most important for 2019 exam अच्छे से समझ लीजे पहले क्या ह होता है मैं समझा रहा हूँ vertical farming क्रिशी की एक अत्याधुनिक टकनीक है जिसमें खेती सपाट जमीन पर यानि प्लेन जमीन पर प्लेन फर्स पर नहीं करके प्लेन जमीन पर नहीं करके नहों कर बहुमंजली इमारतों पर होती है इसे एक तरह का बहुमंजली green house भी कहा जाता है ठीक है multi level green house भी कहा जाता है तो पहला बात है कि इसको एक सपाट भूमी पर ना करके बहुमंजली इमारतों पर होती है और बहुमंजली green house भी कहा जाता है अमेरिका चीन मलेशिया जैसे दुनिया के कई देशों में पहले से ही vertical farming हो रहा है और vertical farming इसमें भूमी भी कम उप कांच की होती है और अत्याधुनिक टकनीक से या सिचाई की जाती है modern टकनीक से चीक है तो उसको पढ़ते हैं सहरो एवं ग्रामीर छेत्रों में बढ़ती आबादी के कारण क्रिशी छेत्र में भूमी की तेजी से कमी आ रही है इसलिए क्रिशी छेत्र में फसलों की ऐसी कि इसमों की जरुवत होगी जो कम स्थान पर याद रखे का कम स्थान पर ज्यादा उत्पादन कर सके इस ट्रिस्टिकोंड से वर्टिकल फार्मिंग बहतर विकल्प है इसमें एक ही भूमी पर पदसो पानी क्रम यानि वही बहु मंजिला क्रम में हना बहु मंजिला इमारतों प वर्टिकल फार्मिंग के तहट खेती में दस गुना कम पानी और कम भूमी का उपयोग कर ज्यादा उत्पादन किया जा सकता है जैसा कि मैंने कहा एक अत्याधुनिक तकनीक है जिसमें खेती सपाट जमीन पर ना होकर बहु मंजिली इमारतों पर होती है इसे एक तरह का बह द्वारा किसान अपने क्रिशी उत्पादों को देखिए इनाम और इरकम दोनों अलग-अलग है इनाम के द्वारा किसान अपने उत्पादों को लेकर के APMC जाता है और वहां जाकर ये डिसाइड करता है कि वो APMC यानि Agriculture Produce Marketing Committee जिसको कहा जाता है APMC क्रिशी उत्पाद वीप बेश सकता है और सबसे बड़ी बात है इसको MSTC Limited द्वारा विक्सित किया गया है MSTC क्या है Metal Scrap Trade Corporation और ये मिनी रत्न स्रेणी वन यानि स्रेणी वन की कंपनी है ध्यान रखिएगा सरकार की MSTC Metal Scrap Trade Corporation एग्री उडान सरकार ने क्रिशी छेतर में नवाचार Innovation और उद्यमिता Entrepreneurship को विख बढ़ाने है तू एग्री उडान योजना की सुरू किया है यह योजना नए स्टार्टप को निवेश करताओं से जोड़ने का कारे करते हैं Investors और स्टार्टप को आपस में जोड़ने का काम कौन कर रहा है एग्री उडान होटी नेट क्या है भारत से European Union को निर्यात किये जाने वाले अंगूर अनाज और सबजीयों के फर्मों के पंजी करण परिक्षण ठीक है प्रमाण सर्टिफिकेशन हे तू एक नया सिस्टम जिसको होटी नेट कहा गया है यह विक्सित किया गया है याद रखिए कि European सेंग को निर्यात किये जाने वाले इसमें अंगूर अनाज और सब्जीयों सामिल है अब फिर आता है टर्म DMH 11 ठीक है DMH 11 इसकी यह क्या है दिल्ली विश्व विद्याले के Center for Genetic Manipulation of Crop Plants त्वारा सरसो की याद रखिएगा सरसो की नई जैव रुपांतरित किस्म DMH 11 विक्सित किया गया है यह सरसो का एक नया जैव रुपांतरित किस्म है याद रखिएगा एक यह बहुत important इस बार के exam के लिए सुविक्षा CCH 4474 तो याद रखिएगा Central Cotton Research Institute जो नागपूर में है ने तामिल नाडू राज्य के किसानों के लिए कपास की एक नई किस्म विक्सित किये जिसको कहा गया सुविक्षा CCH 4474 और इसको आप लोग Science and Tech में पढ़ेंगे किसका क्या लाब है अब wheat blast क्या है wheat blast गेहु की फसल को नुकसान पहुचाने वाली बीमारी जो magna pote orizo magna p और इजे यह तरह का fungus है यह याद रखेगा इस से यह गेहु को ज़्यादा तरह यह नुकसान पहुचाता है wheat blast एक है UG99 गेहु की इस बिमारी का सबसे पहले यूगांडा में 1999 में पता लगाया गया यह गेहु की PW343 प्रजाती के लिए सबसे ज़्यादा हानिकारक होता है फिर एक कुष्यम योजना इसको भी जरा समझ लीजिए इसका उद्देश सौर उर्जा का इस्टतम उपयोग करना तथा किसानों को नवी करनी उर्जा की और स्थानांत्रित होने हे तू प्रोसाहन प्रदान किया जाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा वो renewable source of energy का एक है smart क्रिशी क्रिशी उत्पादक्ता को बढ़ाने के लिए वर्टमान में smart क्रिशी का उपयोग किया जा रहा है जो की परिशुद्ध क्रिशी का समानार्थी है परिशुद्ध क्रिशी एक तरह से देखा जा प्योर agriculture इसमें सामिल है उत्पादक्ता में productivity को बढ़ाना समवर्धित लोचक्ता एवं क्रिशी दुस प्रभाव को कम करना ये वे तरीके हैं जिने अमल में लाकर बढ़ती आबादी के साथ क्रिशी उत्पादों को बढ़ती भी मांग को पूरा कर खाद्यान सुरक्षा को सुनिश्चित करना है माने खाद्य सुरक्षा जिस आपसे हमारी जनसंक्या बढ़ रही है बहुत ही कम समय में हम चीन को पीछे छोड़ करके नंबर वन होने वाले हैं हर साल एक अस्ट्रेली हमारे यहां पैदा होता है तो कम स कम 330 मिलियन टन जो कि अभी एकोनामिक टाइम्स के सरवे में भी आया है तो कम से कम उसलिए हम किसान संपदा योजना के भी सुरुवात किया उसके लिए स्मार्ट क्रिशी पर ध्यान देना आवश्या क्या और स्मार्ट क्रिशी जो 7E पर केंद्रित है वो 7E है उचतर उत्पादक्ता के जरी उत्पादन बढ़ाना, एकोनामिकल यानि आर्थिक द्रिश्टी से किर्शी की वहवारता, एनर्जी यानि जिवाश्म इंधन की उर्जा का सिमित उपयोग, फिर efficient यानि सिमित प्राकितिक संसाधनों का कुशल, इस्तेमाल, equitable यानि किर्शी स इसको भी जड़ा देख लीजे, मिर्दा गुडवत्ता जाचने की वह तकनीक है, यह वह तकनीक है, टेकनीक से है, जिसमें बिना, बिना जो सॉइल का आप सैंपल लिए, बिना मिर्दा के नमुने लिए, बगैर नैनो मीटर के स्तर पर उसके विस्तरित प्रतिबिम, सब्धावली हैं, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, और आप लोगों ने पढ़ लिया है, अब जरा हम लोग एक प्रस्न का उत्तर देते हैं, निमलिखित का सही मिलान कीजिए, सब्धावली संबंद, एग्री उडान, वर्टिकल फार्मिंग, हाइपर स्पेक्टरल इ यह है, A2, वर्टिकल फार्मिंग, वर्टिकल फार्मिंग क्या होगा, B3 और C1, यानि यह हो गया C, C is the correct answer, A2, B3 और C1, अब बात करते हैं हम मेगा फुट पार्क की, खाद्य प्रसंसकरन उत्योग में मैंने जैसे बताया था कि मेगा फुट पार्क बहुत इंपॉर्टें और किसान संपदा योजना जो खाद्यम प्रसंसकरन मंत्राले दोरा चलाया जा रहा जिसमें मेगा फुट पार्क भी एक क्लस्टर स्कीम के अंतरगत, संपदा योजना के अंतरगत चलाया जा रहा है, मेगा फुट पार्क है क्या, पहरा बात तो है कि आप प्रसंसकरन को ज में ही बड़ोतरी होती है तो अगर हम बात करते हैं मेगा फूट पार्क जैसा पतंजली बाबा राम देओ को कौन नहीं जानता अब पतंजली के कारण तो पतंजली एक ऐसा मेगा फूट पार्क है जो बहुत फेमस भी और जिसका विश्य में अपना एक अनोखा एक अलग पह अधिक्तम मुल्यवर्द समवर्धन वैल्य अडिशन नुकसान को कम करना यानि मौडर्न टेक्निक्स का यूज करके नुकसान को कम करना रिडूसेस वेस्टेज और फिर किसानों की आय बढ़ाना इंक्रीज इनकम और फार्मर और विशेश का ग्रामीर छेत्र में रोजगा और एंप्लॉयमेंट जेनरेशन के अवसर सुनिश्चित करना है यह एक क्लस्टर द्रिश्टिकोर्ण पर आधारित होता है यह अत्यंत प्रसंसकरण सुविधाओं के साथ आधार्बुस संरचना का समर्थन और सूव्यवस्थित आपूर्ति स्रिंकला के साथ एक अगर मेगा फूट पार्ग के स्थापना करना है पूरे देश में और इसको आप पढ़ना भी गूगल से कि कितने मेगा फूट पार् कि स्थापित हो गये बहुत important भी आपके exam के लिए तो याद रखना है कि सरकार उसके लिए आर्थिक सहायता भी दे रही है जैसे mega food park की स्थापना मुल्य समवर्दन के साथ खेतों से बाजार तक जोड़ने के लिए आधारभूत आधुनिक आधारभूत सुविधाओं के साथ खाद्य के स्थापित करना चाता है तो सरकार बोलती है कि जितना भी प्रोजेक्ट का लागत है उसका या तो हमसे 50% और या 50 करोड दोनों में जो कम है या तो प्रोजेक्ट का 50 करोड 50% ठीक है मान लीजिए 200 करोड का प्रोजेक्ट है 200 करोड का 50% कितना होगा 100 करोड तो इस केस में सरकार क्या देगी, کितना देगी, 100 करोड़ देगी वी, 50 करोड़ देगी, ठीक है, जो रोजेक्ट क्रोड, या प्रोजेक्ट लागत का 50 प्रतिसत ठीक है, ये मैदानी इलाकों में, लेकिन पहाड़ी लाकों में अगर करती है, पहाड़ी आ पुरवटर चेत्र में, तो project लागत का 75% और 50 करोड जो दोनों में कम है जैसे 200 करोड है तो 200 करोड का 75 क्या होगा ठीक है वो भी 50 करोड से जादा होगा तो उस case में भी सरकार 50 करोड से जादा नहीं देगी याद रखेगा ठीक है जैसे हुआ जहां पर 50 करोड से कम है वहाँ पर तो देखेगा कि 75% बहुत जादा लाबदायक भी होता है तो याद रखेगा maximum 50 करोड तक का सरकार आर्थिक साहिता यानि help कर रही है या financing का काम कर रही है और mega food park की स्थापना के लिए ये याद रखेगा नियूंतम 50 एकड भूमी की आश्रक्ता होती है और क्रिशी राज्य का विश्य है इसलिए भूमी उपलब्द कराने का भी काम कौन कर रहा है राज्य ही कर रहा है तो यहाँ पर 50 एकड नियूंतम 50 एकड भूमी भी उपलब्द कराने का काम जो है ये राज्य द्वारा किया जा रहा पचास एकड़ भूमी तो इसमें नियूंतम चाहिए चाहिए ठीक है एक बहुत इंपॉर्टन बात है इसमें इससे जुड़े मेगा फूट पार्क से सम्मंदित आप उसको भी जान लीजे क्या है पहला तो मेगा फूट पार्क जो ह वो हब एंड स्पोक मॉडल पर आधारीत होता है याद रखेगा हब एंड एक्जाम में पूछ सकता है हब एंड स्पोक मॉडल पर आधारीत होता है हब एंड स्पोक मॉडल पर इतना याद रखेगा कि देखे मेगा फूट पार्क बीच में अब उसको चारो तरफ से वो क् and spoke model कहा जाता है और सबसे बड़ी बात है important बात आप याद रखेगा कि पंजाब में पहला पंजाब में मक्का आधारित याद रखेगा मक्का आधारित प्रथम मेगा food park विक्सित किया जाएगा और ये 55 एकर छेतर में ये फसल विविदी करण और जल सन्रक्षण को बढ़ावा देने में सहायक होगा यानि लगबग 55 हेक्टेर भूमी में इसका बनाया जाएगा और जो फसल विविदी करण और जल सन्रक्षण में भी ये सहायक होगा तो याद रखेगा पंजाब में मक्का आधारीत प्रथम मेगा फूट पार्क खोला जा रहा है रिक्षित किया जाएगा अब जब मेगा फूट पार्क समझ में आ गया तो आईए से सम्मंदित एक प्रश्ण पूस्ते हैं कथन 3 इसका पूर्ण वित्व पोशन केंद सरकार द्वारा किया जाएगा वो परिप्त में से कौन सा कथन सत्य है A केवल 1, B केवल 2, C 1 और 2, D 1, 2 और 3 क्या बात है एकदम पकड़ लिए तिसरा कथन गलत है पूर्ण वित्व पोशन तो नहीं कर रही है सरकार खाद्यम प्रसंस्क्रान मंत्राल है और दूसरा भी सही है यानि कथन C is the correct answer एक और 2 यह दोनों सही है जबकि सत्य पूछा है आपसे कथन 3 गलत है बात करते हैं अनुबंद कृशी Contract Farming की जो बहुत चर्चा में भी रहा है यह मेंस का टॉपिक है लेकिन प्री में भी थोड़ा समझ कर जाई है अनुबंद कृशी यह किसान और फर्मों के बीच यानि किसान और फर्म जो है इसके बीच एक agreement होता है जहां पर फर्म बोलता है किसान से भाई तुम अनाज उत्पादन करो और भविष्य में जो तुम्हारा अनाज उत्पादन होगा उसका आज हम तुमको बता देते हैं या हम इस बात का तुमको गारंटी देते हैं कि जो भी तुम उत्पादन करेगा वो सारा उत्पादन हम तुमसे जो एक निश्यत मुल्य जिसका मुल्य आज निर्धारिद कर लेंगे हम लोग उस मुल्य को forward rate जो याद है न आपको Forex swap में भी आपने पड़ा था तो उसको हम आज ही निर्धारिद कर लेंगे कि हम उसको खरीद लेंगे यह कौन बोलता है यह company बोलता है अब किसान को इससे क्या लाब है कि भईया जब उत्पादन हो जाएगा तो उसको इस बात की चिंता नहीं है कि बाजार में उसका मुल्य गिर रहा है या बढ़ रहा है उसको पता है कि company आकर के बड़े आराम से उसका उत्पाद खरीद लेग तो यह किसान और फर्मों के बीच फसल पुर्व समझोते के आधार पर किये गए कृशी उत्पादन को कहा जाता है इसके तहर छोटे-छोटे किसान आपस में मिलकर संगठन बनाते हैं जिसको farmer produce organization एप्पियो भी कहा जाता है ठीक है न और खाद प्रसंसकरण इकाईयों शित मातरा में विक्रे का उनको आस्वाशन मिल जाता है इसमें किसान सीधे खरीदार से जूड़ता है इससे बिचौलियों का meditator का उनमुलन होता है और जिससे किसानों को fair price मिलता है या किसानों को खाद प्रसंसकरण हे तू आवश्यक फसलों के उत्पादन के लिए प्र मंडी जहां किसान अपने पहले उत्पाद को बेशता है और 1950 से सरकार ने APMC मंडियों की स्थापना शुरू की तो APMC मंडी कभी भी contract farming को बढ़ावा नहीं देती क्योंकि APMC राज्जी का विश्य है और contract farming समवर्ती सूची का विश्य है तो APMC जब contract farming को बढ़ावा नहीं दे यानि 2018 में सरकार ने अनुबंद क्रिशी से संबंदित एक model contract act का मसौदा किया इस model क्रिशी उत्पाद और पसूदन अनुबंद खेती एवं सेवाए प्रोसाहन एवं सहूलियत अधिनियम 2018 नाम दिया गया इसमें सरकार ने क्रिशी उत्पादन के साथ पसूपालन और पॉ अनुबंद क्रिशी को प्रोसाहन देने के लिए अनुबंद खेती सुविधा समूहों का निर्माण किया जाएगा वहीं किसान की भूमी या परिसर में कोई स्थाई निर्माण नहीं किया जा सकेगा पहली बात दुसरा साथी छोटे वं सिमान किसान जो marginal और स्मॉल फार्म सेवाओं को राजियों के क्रिशी उत्पाद वीपडन यानि APMC मंडी के दाहरे से बाहर रखा जाएगा अब अगर APMC मंडी के दाहरे से बाहर रखा गया तो APMC को भी कोई प्राब्लम नहीं होगा और जो APMC मंडियों में बहुत तरक के सुल्क लेते हैं जो multi levy system होता है वहा और अधिनियम के तहत मुलिस रिंकला के अंतरगत उत्पादन से पहले और उत्पादन के दौरान तथा उत्पादन के बाद के सेवा को भी अनुबंदों को मने उनके उसमें भी जो अगर कुछ अनुबंद हुआ कॉंट्रेक्ट हुआ है तो उसको भी सामिल किया जाएगा चलिए अगर इसको समझ लिए तो इससे संबंदित एक प्रश्ण हल करते हैं सरकार अनुबंद क्रिशी को बढ़ावा देने के लिए किसान अनुबंद क्रिशी दौरा अपने उत्पाद का विक्रे कर लाप कमा सकेगा कथन दो इसमें पछुधन को भी सामिल किया गया है कथन तीन यह किसानों के ओपर बाजार जोखिम को कम करेगा क्योंकि इसमें निर्धारित मुलेपर निश्चित मातरा में विक्रे का स्वासन मिलता है ओपर इपशुधन मेंसे कौन सा कथन सत्य है क्या बात है पकड़े हैं ना क्या कि पहला कथन गलत है क्योंकि APMC में इसमें सामिल नहीं किया गया APMC के दाइरे से बाहर रखा गया और पसुधन को सामिल किया गया दूसरा और तिसरा दोनों ही सही है आंसर क्या होगा A केवल दो और ती आईए अब हम अपने आज के अंतिम टॉपिक पर बात करें WTO Subsidy and Peace Clause Subsidy हम जानते हैं कि जहां सरकार सबसीडी के माध्यम से जो गरीब वर्ग है उसको जहां एक तरफ आवश्यक वस्तुएं सस्ती उपलब्द कराती है वहीं किसानों को जो MSP दे रही वो भी एक परकार की सबसीडी है अब सबसीडी सरकार जो दे रही है किसानों को MSP के दुआरा कहीं न कहीं वो WTO से किस तरह से मेल खा रही है WTO के नियमों का उलंगन कर इसको जड़र हम समझते हैं WTO हम जानते हैं World Trade Organization जिसकी स्थापना पहले तो GATS के रूप में General Agreement on Trade and Tariff के रूप में हुआ था बाद में 1947 में और बाद में इसको इसका नाम बदल करके इसको हटा करके माने वो तो केवल वस्तू के उपर बंद माने एक तरह का समझाता था सिवाओं पर वो लागू भी नहीं था ठीक है GATS अब उसको समाप्त करके क्या लाया गया WTO एक जनवरी 1995 में और इसका मुख्याल है जिनेवा में और सबसे बड़ी बात है अभी 164 सदस से है यानि 164 सदस से इसका जो है वो अफगानिस्तान है जो 2015 के नैरोभी सम्मेलन में क्योंकि हर दो साल में WTO का मंत्री स्थरी सम्मेलन होता है वहाँ पर 164 सदस से अफगानिस्तान की रूप में अफगानिस्तान एड हुआ है अब WTO में जो सम्मेलन जैसे मैंने बताया मंतरी स्तरी संमेलन एक मंतरी संमेलन जिसको माना जाता है 2001 में हुआ था-धह संमेलन फीक है वहाँ पर war К fines में तीन एगडिमेंट किये गए है agriculture पर वस्तू पर agriculture में चार सब्सीडी box बनाए गए जिसको हम लोग बॉक्सिफिकेशन भी दूसरा नामा हुआ non-agriculture market access ठीक है नामा माना जाता है जो non-agriculture से related है और तिसरा general agreement on trade and services गैट्स लाया गया ताकि service में mode 1, mode 2, mode 3, mode 4 की बात की गई थी तो एक तरह से देखा जा तीन समझहोते वे उसमें सबसे महतुपूर समझहोता जो boxification की बात की गई कि 4 box बनाये गए green, blue, amber और red box इसमें red box को प्रतिबंधित कर दिया है WTO में कि जो आयात को प्रतिबंधित करने के लिए आप दूसरे देख से आयात नहीं करना चाते तो अपने ही वस्तों को सस्ता कर रहे हैं WTO को में प्रतिबंधित किया गया है अब WTO में बात बोला गया कि जो 3 subsidies में green box subsidy है green box में आप लोगों ने पढ़ा इसको पहले ही कि green box में क्या होता है कि ये क्रिशी के अनुसंधान और विकास research and development में दिया जाता है अब चुकि research and development में दिया जाता है इसलिए इस पर कोई upper limit नहीं होता आप जितना भी इसमें दे सकते हैं क्यों क्योंकि ये trade distortion नहीं पैदा करत सबसे ज्यादा green box subsidy देते हैं फिर आता है blue box subsidy blue box subsidy में क्या है जो क्रिशी के आगत input है जैसे बीज है उरुवरक है सिचाई के साधन है इन पर subsidy दी जाती है अब इस पर subsidy तो छूट है लेकिन साथी सरकार ने क्या करिया इसमें डब्लू ट्यों में क्या किया जाता है इसमें उ सिमित कर दिया है तो वो सबसीड़ी तो भहुत कामका नहीं हुआ तो यह हुआ blue box subsidy जो सबसे हमारे पढ़ने का विशहếu है और जो सबसे चर्चा का विशह वो रहा है अंबर बोक्स सबसीडी अंबर बॉक्स सबसीडी क्या है अंबर बॉक्स सबसीडी जो व्यापार में विकृती ट्रेड डिस्टॉर्शन करता है अब जो व्यापार में विकृती उत्पन करता है या तो उसको बंद कर देना चाहिए लेकिन ये व्यापार में पूरी तर से विकृती नहीं आ वो umber box subsidy नहीं दे सकते हैं ठीक है अब जो developing country है जो भारत जैसे दे से वो 10% से ज्यादा नहीं दे सकते हैं यानि ज्यादा तर यह जो subsidy दी जाती है इसको याद रखेगा यह क्रिशी के जो वस्तु जो क्रिशी उत्पादत वस्तु में है agriculture product है उसको भंडारण में जो उसको सं क्या यह 5% में है कि 10% को या 10% या 5% की सीमा में है उससे ज्यादा है अब हुआ क्या हुआ 2013 में हम लोग लेकर आए राश्टी खाद्यान सुरक्षा अधिनियम National Food Security Act जिसके अंतरगत आप देखिए हम अपने 67% population को 67 67% प्रतिसद दो तिहाई जनसंक्या को 3 रुपे 2 रुप अनाज राइस वीट और फूड ग्रेन हम लोग पब्लिक डिस्टिबिशन यानि राशन की दुकानों के माध्यम से गरीब परिवारों को अपलब्द करा रहा है जिसमें अंतियोदे और बीपियल परिवार को 35 केजी अनाज प्रति महीने दिया जा रहा है और जो important नहीं क्य परिवार जो बीपियल और अंतियोदे नहीं है तो उनको उन परिवारों को 25 केजी अनाज दिया जा रहा है ठीक है और राशन कार्ट महिलाओं के नाम पर बनेगा अब एक बहुत बड़ी जनसंक्या को सामिल करने के कारण सरकार इसमें बहुत ज़्यादा खर्च कर रही है आप मान कर चलिए सरकार जो खर्च कर रही है वो लगबग इसमें एक तरह से देखा जाए तो 1,60,000 करोड उससे भी ज़्यादा सरकार हर साल इस पर देखा जाए अगर हम पूरे सबसीडी की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा 56% सबसीडी सरकार केवल फूड सबसीडी पर खर्च करती है अगर सरकार के कुल सबसीडी की बात करते हैं तो 56% केवल फूड सबसीडी और उसमें भी ये कारिकरम सामिल है अब सबसे बड़ी बात है कि WTO में दो गुट है अमेरिका जो विक्सित देशों का लीडर है वहाँ पर विक्सित देशों के हितों को ध्यान में जाता है भारत को और दोनों में वेशा टैरीफ और नॉन टैरीफ बैरियर को लेकर के लगा रहता है आपस में जगडा टैरीफ जहां पर सुल्क लगाता है विकासिल देश की भीया अगर हम आपका आयात करेंगे तो हमारे देश के उद्योग प्रभावित होंगे वहीं हमेशा क्या अमेरिका और भारत के बीच में हमेशा मध्वेद चलता रहता है इस बात को लेकर अमेरिका सोचता है कि कभी ना कभी तो मौका मिले जो भारत को इसका सिखा सके है अब अमेरिका को मिल नहीं रहा था लेकिन 2013 में अमेरिका को ये मौका मिल गया अब उसमें हम ल एक दम टेक्निकल टर्म्स में जाए, बहुत दिन हो गए, कुछ कहानी नहीं सुनें, ठीक है, तो कहानी के दौरा इसको समझने का प्रयास करते हैं, अब ये सचाही नहीं है, केवल कहानी के तौर पर समझी है, अब हुआ क्या 2013 में जब इसको लाया आ गया, ये बोल करके कि भ पूरा का पूरा चुनाओ रणनीतिस पर बना हुआ था, लेकिन अब 2014 का जो चुनाओ देखकर के इसको लाया गया, और 2013 में जब इसको पास किया गया, और देखा गया, इस पर ये ध्यान नहीं रखा गया, कि इतना जादा मात्रा में, जब हम अनाजो का संग्रहन करेंगे पब्लिक स्टॉक होलडिंग करेंगे, तब उसका सबसे बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा, कि हम 10% जो है, वो सबसीडी के अपने जो, अमबर बॉक्स सबसीडी है, उसकी सीमा को बाहर कर देंगे, अमेरिका को पता लगा, अमेरिका बुला, रे हुआ, मजा गया, हना, अब पहाड के नीचे आया, चलिए, बुलाइए भारत को, अब भारत को कैसे बुलाएं, अब देखिए, 2013 सेप्टंबर में ये लागू हुआ, ठीक है, इसको सुरू किया गया भारत में, और 2013 दिसंबर में ही, दिसंबर में ही, एक सम्मेलन हुआ जिसको कहा गया, बाली सम्मेलन WTO का, अमेरिका बुला, बुलाव भारत को, अब जब भारत को पता लगा कि भाया, उसकी क्लास लगने वाली है, तो भारत तब भी यहां से अपने मंत्री सम्मेलन में, अपने मंत्रियों को यहां से भीजा, ठीक है, भारत सरकार यहां से भीजी, अब भारत सरकार जानती थ नहीं सर्व सम्मती, फुल कंसेंट होना चाहिए, अब भारत ने पहले ही द्विपक्षी वैपार, बाइलेटरल ट्रेट को बढ़ावा दे दिया था, सब देशों के साथ बाइलेटरल ट्रेट करने लग गया था, खासकर विकासिल और अविक्सित देशों के साथ, अब जिस इंडिया जी, आपने तो महान काम किया है, यह कौन सा इतना बड़ा कारिक्रम लेकर आगए, इतना बड़ा सबसीडी कारिक्रम, NFC, आपको यह पता नहीं लगा, कि आप इसके चक्कर में पब्लिक स्टॉक होल्डिंग का, 1986-88 का जो आधार वर्स है, बेस यहर है, जो आपक रिफ्रेंस पॉइंट आप उसको उससे आप ज़्यादा बड़ा रहे है, 10% सबसीडी से ज़्यादा दे रहे हैं, भाई देखो WTO के सारे मेंबर भारत उलंगन कर रहा है, WTO का नियमों का जो है, यह भारत उलंगन कर रहा है, कहीं न कहीं सबको वहिया एक बात पर राजी ह होना चीए कि भारत को बाहर निकालो, भाहिया भारत चुपचाप सुन रहा था, भारत क्या बोलता, भारत को बाहर निकाली जाए, अमेरिका मनी मन खुश की वह, अब मजा आएगा, अब इसको सबक मिलेगा, अब आए, गिरगड़ा है हम लोग के सामने, ठीक है, जैसे वो आज करेगा, WTO में ऐसे बात करेगा, तो भाहिया देखो, आज हमारे गरीब लोगों का हित करने के लिए हम हित को देखकर, हम ये कारिकरम लेकर आए, कल के दिन में तुम को यह ऐसा कारिकरम लाओगे, तो भाहिया तुम भी बाहर जाओगे, हम तो जा रहे भाई, तुम ल अब अमेरिका बोला कि ठीक है सरकार हम इसको कम करेंगे तो अमेरिका यहां चाल चलता अमेरिका बोला ठीक है काम करते हैं हम आपको एक जनवरी 2017 का टाइम देते हैं ठीक है 2013 का बात है December 2013 हम आपको एक जनवरी 2017 का टाइम देते हैं इसके लिए हम लोग क्या करेंगे agreement on agriculture जो WTO का एक प्रावधान है उसमें संसोधन कर देंगे कि अगर आप अगर कोई देश अगर इस तरह का सबसीड़ी दे रहा जैसा है कि आप दे रहे हैं ठीक है पब्लिक स्टॉक ह ठीक है इस मामले में लेकिन 2017 तक आप इसके लिए कुछ न कुछ कीजिए और WTO में हम इसको हम इसको बोलेंगे peace clause यानि अब शान्ती है ना तो हम कुछ बोलेंगे ना आपको कुछ बोलेंगे अमेरिका मनी मन खुश किया बेटा अप अपा फसे तुम भारत बुला हाँ बात तो सही है भाई ये तो फसादिया हमको कि अब एक जनवरी 2017 के बाद क्या होगा जनता तो पिटेगी हम लोगों को और कुछ नहीं है अगर हम बंद कर देंगे तो उनको क्या समझ में आएगा पीस क्लॉस किया और अमबर बॉक्स अबसीडी किया लेकिन भाईया उस समय तो चुनाओ सामने था ठीक है ठीक है आप कर लीजे अब साइन हुआ उसके बाद चले गया पीस क्लॉस हो गया ठीक है कि 2017 अब इसी दोरा ने एक और घटना घट रहा था कि अमेरिका में 2008 के घट कम करेगा इंपोर्ट ड्यूटी और जिससे अमेरिका निर्याद जादा कर पाएगा और जिससे उत्पादन बढ़ेगा और अमेरिका में रोजगार बढ़ेगा अब अमेरिका जानता था कि सब देश तो मान जाएगा लेकिन एक देश है जो उसकी बात नहीं मानेगा आप जानते कौन देश है ना तो भाईया वो देश नहीं मानेगा तो यह तो मुश्किल हो जाएगा पास कैसे होगा अमेरिका चुपचा बैठा था कि नहीं नहीं यह भारत नहीं कुछ भारत इसमें विरोध करेगा ठीक है जेको कहानी की रूप में बता रहा हूं यह टीएफे चानते का हमारे देश क्या पूरे विष्व में रोजगार को बढ़ाएगा वे रोजगारी दूर कर देगा टी एफे टी एफे तो लागो होना चाहिए अब अमेरिका को जब पता लगा भ onlyगा को वारत तो पारत कि थ differs नहीं बली उसका गल कर camel ला यह तो बला में निया बड़ा मजज़ार आया तो बड़ा बड़िया आया मुले साहब आपने तो उस पर रोक लगा रखा है उसके विजा को आपने प्रजीबंद कर रखा रे बागल हो क्या उसके विजा को हटा चालू करो और एक रेड कार्पिट विछा उसको बुलाओ वहां उनका खूब अच्पिज़, गर्म, मने एकदम, काफी बड़ा स्वागत हुआ, उनका बहुत बड़े रूप में उनका स्वागत होता है अब मोदी जी सोछते है कि भाया एक दरस के देखा जाय है तो ये तो भारत का बहुत बड़ा सम्मान है और वास्तव में बहुत बड़ा सम्मान का बात था अब बात हुआ conference conference रोने के बाद में मोदी जी से कहा गया कि भाई वो agreement जली सो agreement लाओ TFA वाला हाँ TFA TFA मोदी जी इसमें sign क्या चीज़े भाई अरे वही वही that you have told everywhere कि TFA TFA जहां आपने बात किया था TFA सबसे बढ़िया agreement जो बहुत रोजगार बढ़ाएगा जो मने चली sign कर दीजिस में मैंने ये तो कब का मैंने तो हमेशा बोला ना National Food Security Act साहब अरे साहब यही तो रास्टी खाद्यान सुरक्षा दिनियम मैं National Food Security Act के बारे में हर जगा बोल रहा हूं और साहब आप चिंता मत करो 2017 हम इसको कम करके ही रहेंगे ठीक है हम इसको कम नहीं कर दे कर देंगे तो हम इसको बंदी कर देंगे आपकी बात मानेंगे और नो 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 आम नॉट टॉकिंग अबाउट ने कर रहे हैं तब उबामा समझ गया ओके अच्छा वाट यू वांट नहीं साहब आपने बोल दिया ना एक जनवरी 2017 को हमारा बंद करवा रहे हैं कारेक्रम ह हमारे देश में चोथाई लोग अभी भी गरीबी ने कासे जीवन ही आपन कर रहे हैं बिलो दा पॉवर्टी लाइन उबामा बोला भाई माने गा नहीं यह तो एक काम करो भाई हम तुमको टाइम और देगा हम तुमको 2020 तक टाइम देगा है वेरी गुड 2020 चलो साइन करो न क्या हुआ मोदी जी यह नॉट साइन ही नहीं सरकार क्यों क्यों अब क्यों नहीं साइन कर रहे हो मुझे और टाइम चाहिए मने हमारी सरकार को और टाइम चाहिए और कितना टाइम इतना तो टाइम दिया 2030 और कितना टाइम सरकार क्या क्या टाइम कितना टाइम तुम के और जल से जल सको कम कर लेंगे अब देखिए TFA को साइन करवाने के लिए अमेरिका को यहां जुकना पड़ा और उसको मानना पड़ा यहां से एक जनवरी 2017 का क्लॉस समाप्त करके इसको अनिश्यत काल के लिए इंडेफिनिट पीरेट तक बड़ा दिया गया यह बात अरग है कि अमेरिका बार बार दबाओ डाल रहा है भारत पर जो हम लोग पढ़ते रहते हैं अभी भी ग्यारवा जो अर्जेंटीना में हुआ था वहां भी दबाओ बहुत तेज़ था लेकिन अमेरिका टी एफे को जहां पास करवा पाया वहीं भारत पीस क्लॉस के थुरू इसको इंडेफिनिट पीरेट कर पाया ठीक है मेरे ख्याल से आप लोगों ने अच्छे से समझा भी होगा इसको और अब आप कभी इसको भूलेंगे नहीं तो बच्चो इसी के साथ हमारा ये एपिसोड समाप्त हुआ और आपको आने वाले पीटी एक्जाम के लिए all the best अच्छे से महनत कीजिए और उमीद करता कि ये जितना भी एपिसोड बनाया गया ये सारे एपिसोड आपके एक्जाम के परपज एक्जाम के दिष्टिकोर से को ध्यान में रख करके हमने इस पर पूरी दिष्टि टीम ने महनत की है तो पूरी दिष्टि टीम की तरफ से आपको एक्जाम की सुपकाम नाए all the best कि एक स्चाओ्या खब शुछियर राओ फो भडिसोज आपके हमने तो की एक प्राइब डिसोचा में कねometव की सासिए में आपके हमने चाएलों का स्चाभी एकिए एक्डें के घंपके परफ से++elpon.